सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा हेतु विशेष हल प्रश्न, सामान्य अध्ययन, द्वितीय प्रश्न पत्र। प्रश्न संख्या एक, घड़ी की सुइयों की ऐसी कितनी सापेक्ष स्थितियाँ होंगी जिसे सुइयाँ परिक्रमा के दौरान आपस में स्थान बदल सकें? विकल्प ए बारह, विकल्प बी सोलह, विकल्प सी तेरह, विकल्प डी ग्यारह। सही उत्तर है विकल्प सी तेरह। प्रश्न संख्या दो, तर्क वाक्य कुछ पेड़ हरे हैं, निम्नलिखित में से किन तर्क वाक्यों के समतुल्य हैं? एक, अनेक पेड़ हरे हैं। दो, कुछ हरी वस्तुएँ पेड़ हैं। तीन, कुछ हरी वस्तुएँ गैर पेड़ नहीं हैं। चार, पेड़ प्रायः हरे होते हैं। नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर का चयन कीजिए। विकल्प ए, एक, दो, तीन, चार। विकल्प बी, दो और चार। विकल्प सी, केवल एक। विकल्प डी, तीन और चार। सही उत्तर है विकल्प ए, एक, दो, तीन और चार। प्रश्न संख्या तीन, मीना लंबी है पुष्पक से, लेकिन उतनी लंबी नहीं जितना कि मनीष है। रामा लंबा है नमिता से, पर उतना लंबा नहीं जितना कि पुष्पक। इन सब में सबसे लंबा कौन है? विकल्प ए मनीष, विकल्प बी पुष्पक, विकल्प सी नमिता, विकल्प डी मीना। सही उत्तर है विकल्प ए मनीष। प्रश्न संख्या चार, तैतीस छात्र छात्राओं की किसी कक्षा के रजिस्टर में प्रत्येक तीसरा नंबर छात्र का है। सुधाकर का स्थान ऊपर से सभी छात्रों में अठारवां है, तो उसका स्थान नीचे से छात्राओं के मध्य क्या होगा? विकल्प ए छठवां, विकल्प बी दसवां, विकल्प सी आठवां, विकल्प डी सातवां। सही उत्तर है विकल्प ए छठवां। उत्तर का हल, सुधाकर का नीचे से छात्राओं के मध्य स्थान बराबर ग्यारह माइनस छः प्लस एक बराबर बारह माइनस छः बराबर छः। प्रश्न संख्या पाँच, उत्तर की ओर मुंह करके बैठे बच्चों में समीर बाएं सिरे से सत्रहवें क्रम पर है तथा प्रज्योति से जो दाएं सिरे पंद्रहवें क्रम पर है के दाईं ओर दूसरा है। उस पंक्ति में बच्चों की संख्या कितनी है? विकल्प ए तीस, विकल्प बी उनतीस, विकल्प सी इकतीस, विकल्प डी चौंतीस। सही उत्तर है विकल्प बी उनतीस।
प्रश्न संख्या छः। पाँच लड़कियाँ P1, P2, P3, P4 एवं P5 एक घर की सीढ़ी पर इस प्रकार बैठी हैं। P1 के ठीक ऊपर P5, P2 के ठीक नीचे P4, P5 के नीचे P2 तथा P3 के ऊपर P4 बैठी है। सीढ़ी में सबसे नीचे कौन बैठी है? विकल्प ए P1, विकल्प बी P3, विकल्प सी P5, विकल्प डी P2। सही उत्तर है विकल्प बी P3। उत्तर का हल। लड़कियों के बैठने का क्रम निम्नवत है। ऊपर से नीचे की ओर। सबसे ऊपर P5, उसके नीचे P1, उसके नीचे P2, उसके नीचे P4 और सबसे अंत में P3। प्रश्न संख्या आठ प्रतीकों पर आधारित है। प्रश्न संख्या नौ भाग के एक प्रश्न में भाजक भागफल का दस गुना है और शेषफल का पाँच गुना। यदि शेषफल छियालीस हो तो भाज्य क्या होगा? विकल्प ए पाँच हजार चार सौ छत्तीस, विकल्प बी पाँच हजार नौ सौ छत्तीस, विकल्प सी छः हजार चार सौ छत्तीस, विकल्प डी पाँच हजार तीन सौ छत्तीस। सही उत्तर है विकल्प डी पाँच हजार तीन सौ छत्तीस। उत्तर का हल भाजक बराबर शेषफल गुणा पाँच बराबर छियालीस गुणा पाँच बराबर दो सौ तीस। भाजक बराबर भागफल गुणा दस, भागफल बराबर दो सौ तीस बटे दस बराबर तेईस। भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल प्लस शेषफल बराबर दो सौ तीस गुणा तेईस प्लस छियालीस बराबर पाँच हजार दो सौ नब्बे प्लस छियालीस बराबर पाँच हजार तीन सौ छत्तीस। प्रश्न संख्या दस। एक ऐसी बड़ी से बड़ी संख्या जो अनुक्रम एक की घात पाँच माइनस एक, दो की घात पाँच माइनस दो, तीन की घात पाँच माइनस तीन, चार की घात चार माइनस चार और इसी प्रकार आगे भी एन की घात पाँच माइनस एन और क्रमशः के प्रत्येक पद को ठीक ठीक विभाजित करती है। विकल्प ए तीस, विकल्प बी एक सौ पचास, विकल्प सी नब्बे, विकल्प डी अठारह। सही उत्तर है विकल्प ए तीस। उत्तर का हल यहाँ एक की घात पाँच माइनस एक बराबर जीरो, दो की घात पाँच माइनस दो बराबर बत्तीस माइनस दो बराबर तीस, तीन की घात पाँच माइनस तीन बराबर दो सौ तैतालीस माइनस तीन बराबर दो सौ चालीस, चार की घात पाँच माइनस चार बराबर एक हजार चौबीस माइनस चार बराबर एक हजार बीस। इसलिए संख्या तीस प्रत्येक पद को ठीक ठीक विभाजित करती है।
प्रश्न संख्या ग्यारह। भेड़ के एक झुंड का एक बटे चार तालाब के किनारे देखा गया। झुंड के वर्गमूल का दोगुना जंगल में चला गया। शेष पंद्रह भेड़ नदी के किनारे देखी गई। बताइए कुल भेड़ों की संख्या कितनी थी? विकल्प ए अड़तीस, विकल्प बी छत्तीस, विकल्प सी बत्तीस, विकल्प डी चालीस। सही उत्तर है विकल्प बी छत्तीस। उत्तर का हल, माना कि कुल भेड़ों की संख्या x थी, तब प्रश्न से x minus x बटे चार माइनस दो अंडर रूट एक्स बराबर पंद्रह, तीन x minus आठ अंडर रूट एक्स माइनस साठ बराबर ज़ीरो, अंडर रूट एक्स माइनस छः, तीन अंडर रूट एक्स प्लस दस बराबर ज़ीरो, अंडर रूट एक्स बराबर छः, एक्स बराबर छः का वर्ग बराबर छत्तीस। प्रश्न संख्या बारह। एक फल विक्रेता सतिन के पास कुछ आम हैं। यदि वो प्रत्येक व्यक्ति को छह या आठ की संख्या में आम देता है तो उसके पास चार आम शेष बचे रहते हैं। यदि वो प्रत्येक को दस या बारह आम दे तो भी उसके पास चार आम शेष रहते हैं। पुनः यदि वो प्रत्येक को पंद्रह या सोलह आम दे तो भी उसके पास चार आम शेष रहते हैं। बताइए कि उसके पास कम से कम कितने आम हैं। विकल्प ए 244, विकल्प बी 308, विकल्प सी चार सौ चौरानवे, विकल्प डी दो सौ चौंसठ। सही उत्तर है विकल्प ए 244। उत्तर का हल, दिए गए प्रश्न में प्रत्येक अवस्था में चार शेष है, इसलिए छः, आठ, दस, बारह, पंद्रह, सोलह का लासा बराबर दो सौ चालीस, अभिष्ट संख्या बराबर दो सौ चालीस प्लस चार बराबर दो सौ चवालीस। प्रश्न संख्या तेरह। विनय का जन्म रविवार 20 मार्च उन्नीस सौ बयानवे को हुआ था। सप्ताह के किस दिन में उसकी आयु 10 वर्ष 2 महीने 16 दिन की थी? विकल्प ए शुक्रवार, विकल्प बी बुधवार, विकल्प सी गुरुवार, विकल्प डी शनिवार। सही उत्तर है विकल्प ए शुक्रवार। उत्तर का हल, दस वर्ष में लीप वर्ष बराबर दस बटे चार बराबर दो वर्ष प्लस विषम दिन, लीप वर्ष बराबर दो गुणा दो बराबर चार दिन, सामान्य वर्ष बराबर आठ गुणा एक बराबर आठ दिन, दो माह बराबर इकसठ दिन, सोलह दिन बराबर सोलह, कुल दिन बराबर उनब्बे दिन, उनब्बे बटे सात बराबर बारह शेष बराबर पाँच, तो रविवार से पाँच दिन बाद अर्थात शुक्रवार।
प्रश्न संख्या चौदह। पचास महिलाएँ और पचास डिब्बे भी हैं। उनमें पहली महिला प्रत्येक डिब्बे में एक गोली रख देती है। दूसरी महिला हर दूसरे डिब्बे में दो गोलियाँ रखती है। इसी प्रकार तीसरी महिला हर तीसरे डिब्बे में तीन गोलियाँ रख देती है और इसी क्रम में पचासवीं महिला केवल पचासवें डिब्बे में पचास गोलियाँ रखती है। इस प्रकार पचासवें डिब्बे में कुल कितनी गोलियाँ रखी गईं? विकल्प ए सत्तानवे, विकल्प बी तिरानवे, विकल्प सी छियासी, विकल्प डी चौरासी। सही उत्तर है विकल्प बी तिरानवे। उत्तर का हल, अभिष्ट संख्या बराबर पचास प्लस पच्चीस प्लस दस प्लस पाँच प्लस दो प्लस एक बराबर तिरानवे। प्रश्न संख्या पंद्रह। चार धनात्मक पूर्णांकों का औसत उनसठ है। सबसे बड़ा पूर्णांक तिरासी और सबसे छोटा पूर्णांक उनतीस है। शेष दो पूर्णांकों के बीच का अंतर 28 है तो कौन सा शेष दो पूर्णांकों में बड़ा होगा? विकल्प ए चौसठ, विकल्प बी छियासी, विकल्प सी अठासी, विकल्प डी छिहत्तर। सही उत्तर है विकल्प डी छिहत्तर। उत्तर का हल, शेष दो पूर्णांक का योग बराबर उनसठ गुणा चार माइनस तिरासी माइनस उनतीस बराबर दो सौ छत्तीस माइनस एक सौ बारह बराबर एक सौ चौबीस। एक्स प्लस एक्स माइनस अट्ठाईस बराबर एक सौ चौबीस, दो एक्स बराबर एक सौ चौबीस प्लस अट्ठाईस बराबर एक सौ बावन, एक्स बराबर छिहत्तर। प्रश्न संख्या सोलह, एम संख्याओं का औसत एन स्क्वायर है, एन संख्याओं का औसत एम स्क्वायर। इस प्रकार इन सभी संख्याओं का कुल औसत कितना होगा? विकल्प ए एम एन, विकल्प B M cube plus N cube upon M plus N, विकल्प C M N square plus N M square, विकल्प D M square plus N square बटे एम प्लस एन। सही उत्तर है विकल्प ए एम एन। उत्तर का हल, एम संख्याओं का औसत बराबर एन स्क्वायर, योग बराबर एम एन स्क्वायर। एन संख्याओं का औसत बराबर एम स्क्वायर, योग बराबर एन एम स्क्वायर। सभी संख्याओं का अभिष्ट औसत बराबर M N square plus N M square बटे एम प्लस एन बराबर एम एन ब्रैकेट के अंदर एम प्लस एन ब्रैकेट बंद पूरे के बटे में एम प्लस एन बराबर एम एन। प्रश्न संख्या सत्रह, जेड माइनस वन व्यक्तियों द्वारा जेड प्लस वन दिनों में किए गए काम और जेड प्लस टू व्यक्तियों द्वारा जेड माइनस वन दिनों में किए काम का अनुपात नौ अनुपात दस है। तदनुसार जेड का मान क्या होगा? विकल्प ए आठ, विकल्प बी दस, विकल्प सी छः, विकल्प डी ग्यारह। सही उत्तर है विकल्प ए आठ।
उत्तर का हल। प्रश्न से z minus one z plus one upon nine बराबर z plus two z minus one upon ten. Ten bracket के अंदर z plus one बराबर नौ ब्रैकेट के अंदर z plus two. Ten z plus ten बराबर नाइन जेड प्लस अठारह, z बराबर अठारह माइनस दस, z बराबर आठ। प्रश्न संख्या अठारह, यदि cube root three into three की पावर थ्री डिवाइडेड बाय थ्री की power minus three by two बराबर थ्री की पावर एम प्लस वन तो m का मान क्या होगा? विकल्प ए तेईस बटे सात, विकल्प बी तेईस बटे छः, विकल्प सी उनतीस बटे छः, विकल्प डी इकतीस बटे छः। सही उत्तर है विकल्प बी तेईस बटे छः। उत्तर का हल cube root three into three की पावर थ्री डिवाइडेड बाय थ्री की power minus three by two बराबर थ्री की power m plus one. Three की power one by three into three की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर थ्री बाई टू बराबर थ्री की power m plus one. Three की power one by three plus three plus three plus two बराबर थ्री की power m plus one. Three की power two plus eighteen plus nine upon six बराबर थ्री की power m plus one. Three की power twenty nine by six बराबर थ्री की power m plus one. M plus one बराबर twenty nine by six, m बराबर twenty nine by six minus one बराबर ट्वेंटी थ्री अपॉन सिक्स। प्रश्न संख्या उनतीस, यदि x बराबर दो प्लस अंडर रूट तीन तो x की पावर सिक्स प्लस x की पावर फोर प्लस x की पावर टू प्लस वन पूरे के अपॉन में x की पावर थ्री का मान क्या होगा? विकल्प ए छप्पन, विकल्प बी अट्ठावन, विकल्प सी चौवन, विकल्प डी सत्तावन। सही उत्तर है विकल्प ए छप्पन। उत्तर का हल x की पावर छः प्लस x की पावर फोर प्लस x की power two plus one upon x की पावर थ्री बराबर x की power three plus x plus one upon x plus one upon x की power three, x plus one upon x plus x की power three plus one upon x की पावर थ्री। जब x बराबर दो प्लस अंडर रूट तीन तो वन अपॉन एक्स बराबर दो माइनस अंडर रूट तीन, इसलिए x plus one upon x plus x की पावर तीन प्लस वन अपॉन एक्स की पावर तीन बराबर चार प्लस बावन बराबर छप्पन।
पृष्ठ संख्या 124। प्रश्न संख्या 20 एवं 21 के लिए निर्देश। निम्नलिखित वृत्त आरेख किसी प्रकाशन द्वारा एक किताब निकालने में किए गए खर्चे को दर्शाता है। आरेख का ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए, तत्पश्चात प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आरेख इस प्रकार है। प्रिंट की लागत 30 प्रतिशत, कागज की लागत 15 प्रतिशत, अन्य खर्च 5 प्रतिशत, रॉयल्टी 20 प्रतिशत, विज्ञापन का खर्च 16 प्रतिशत, कवर चढ़ाने का खर्च 14 प्रतिशत। प्रश्न संख्या 20, यदि प्रिंटिंग की लागत रुपए उन्नीस हजार पाँच सौ है तो रॉयल्टी का मूल्य क्या है? विकल्प ए रुपए नौ हजार एक सौ, विकल्प बी रुपए तेरह हजार, विकल्प सी रुपए ग्यारह हजार आठ सौ, विकल्प डी रुपए बारह हजार आठ सौ। सही उत्तर है विकल्प बी रुपए तेरह हजार। प्रश्न संख्या 21, कागज की लागत के लिए त्रिज्यखंड का केंद्रीय कोण क्या है? विकल्प ए चौवन डिग्री, विकल्प बी चौवन दशमलव नौ डिग्री, विकल्प सी साठ डिग्री, विकल्प डी अड़सठ डिग्री। सही उत्तर है विकल्प ए चौवन डिग्री। उत्तर का हल, त्रिज्यखंड का अभिष्ट कोण बराबर पंद्रह बटे सौ गुणा तीन सौ साठ डिग्री बराबर चौवन डिग्री। प्रश्न संख्या 22, अंग्रेजी वर्णक्रम पर आधारित निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर अगला पद क्या आएगा? Z B Y, X D W, U G T, Q K P. प्रश्नवाचक चिन्ह। विकल्प ए एल पी के, विकल्प बी एम ओ एल, विकल्प सी एल ओ के, विकल्प डी एम पी एल। सही उत्तर है विकल्प ए एल पी के। उत्तर का हल सही क्रम इस प्रकार है। Z minus two X, X minus three U, U minus four Q, Q minus five L, B plus two D, D plus three G, G plus four K, K plus five P, Y minus two W, W minus three T, T minus four P, P minus five K. प्रश्न संख्या 23, यदि किसी कोड भाषा में डज डी ओ ई एस को five U S dollar sign three percentage sign तथा साइट एस I T E को परसेंटेज फोर हैश तीन लिखा जाता है तो उसी भाषा में एडिट ई डी I T किस प्रकार लिखा जाएगा? विकल्प ए तीन पाँच चार हैश, विकल्प बी तीन हैश पाँच चार, विकल्प सी तीन U S dollar sign four hash, विकल्प डी तीन पाँच U S dollar sign hash. सही उत्तर है विकल्प ए तीन पाँच चार हैश।
प्रश्न संख्या 24 से 27 तक के लिए निर्देश, निम्नलिखित जानकारी को ध्यानपूर्वक पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अ, ब, स, द, या व र तथा ल केंद्र की ओर मुँह करके एक गोलाकार मेज के चारों ओर बैठे हैं। स व के बाएँ तीसरा है, जो बा के ठीक दाएँ को है। द रा के बाएँ तीसरा है, लेकिन सा या वा का पड़ोसी नहीं है। और लौ के दाएँ को दूसरा है। प्रश्न संख्या चौबीस, रॉ के बाएँ दूसरा कौन है? विकल्प ए, द, विकल्प बी, सौ, विकल्प सी, औ, विकल्प डी, लौ। सही उत्तर है विकल्प सी, औ। प्रश्न संख्या 25 निम्नलिखित में से व्यक्तियों के किस समूह में पहला व्यक्ति अगले दो व्यक्तियों के बीच बैठा है? विकल्प ए, अ स द, विकल्प बी, अ व स, विकल्प सी, ल ब र, विकल्प डी, र ब य। सही उत्तर है विकल्प ए, अ स द. प्रश्न संख्या 26 द के ठीक बाएँ कौन है? विकल्प ए, य, विकल्प बी, व, विकल्प सी, स, विकल्प डी, ल। सही उत्तर है विकल्प डी, ल। प्रश्न संख्या 27 निम्नलिखित में से ब के संबंध में औ का स्थान कौन सा सही है? विकल्प ए, बाएँ को चौथा, विकल्प बी, बाएँ को तीसरा, विकल्प सी, बाएँ को दूसरा, विकल्प डी, दाएँ को चौथा। सही उत्तर है विकल्प बी, बाएँ को तीसरा। उत्तर का हल प्रश्न संख्या 24 से 27 के लिए। बैठने का सही क्रम इस प्रकार है। स से शुरू करते हुए सौ के बाएँ औ औ के बाएँ दौ दौ के बाएँ लौ लौ के बाएँ यौ यौ के बाएँ व व के बाएँ बा बा के बाएँ र र के बाएँ सौ। प्रश्न संख्या 28 एक निश्चित कोड भाषा में plate P L A T E को P Q M B U F तथा टाउन टी ओ डब्ल्यू एन को टी यू पी एक्स ओ लिखा जाता है तो उसी कोड भाषा में डियर डी ई ए आर को किस प्रकार लिखा जाएगा? विकल्प A D E F S B, विकल्प B D F B E S, विकल्प C D E F B S, विकल्प D D F E S B. सही उत्तर है विकल्प C D E F B S. प्रश्न संख्या उनतीस। किसी कोड भाषा में नी N E A R I J रिज एस ओ सो का अर्थ है गुड रेनी डे।
सी एस आई नी एन ई ए पू पी ओ यू का अर्थ है डे इज़ वंडरफुल और रिज आर आई जे जो जे ओ का अर्थ है गुड बॉय। उस कोड भाषा में निम्नलिखित में से किसका अर्थ रेनी है? विकल्प ए नी एन ई ए, विकल्प बी रिज आर आई जे, विकल्प सी साई एस आई, विकल्प डी सो एस ओ। सही उत्तर है विकल्प डी सो एस ओ। प्रश्न संख्या तीस। कल से एक दिन पूर्व मेरा बावनवां वर्ष था, किंतु अगले वर्ष मेरा चौवनवां वर्ष हो जाएगा। वक्ता की जन्मतिथि और वक्तव्य जारी करने की तिथि क्या है? विकल्प ए, जनवरी एक जनवरी एक। विकल्प बी, जनवरी एक, दिसंबर इकतीस। विकल्प सी, दिसंबर इकतीस दिसंबर इकतीस। विकल्प डी, दिसंबर इकतीस, जनवरी एक। सही उत्तर है विकल्प डी, दिसंबर इकतीस, जनवरी एक। उत्तर की व्याख्या। वक्ता का जन्मदिन 31 दिसंबर को है और वक्तव्य 1 जनवरी को दिया गया है। प्रश्न संख्या 31। अपने बच्चों में गंगा के विशेष प्रिय हैं समर और रेखा। रेखा शरद की मां है, जो अपने मामा मिथुन का बहुत प्रिय है। परिवार के मुखिया रामलाल हैं, जिनके उत्तराधिकारी उनके बेटे गोपाल और मोहन हैं। गोपाल और गंगा 35 वर्ष से विवाहित हैं और उनके तीन बच्चे हैं। मिथुन का मोहन से क्या संबंध है? विकल्प ए, चाचा। विकल्प बी, पुत्र। विकल्प सी, भाई। विकल्प डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। उत्तर का हल। मोहन रामलाल का पुत्र है तथा समर रेखा का मामा है। मिथुन शरद का मामा है और शरद रेखा का पुत्र है। रेखा मोहन की भतीजी है, अतः मिथुन मोहन का भतीजा है। प्रश्न संख्या बत्तीस। कथन, कोई भी सुराख उलझने नहीं है, सभी पहेलियाँ उलझने हैं, सभी प्रश्न सुराख हैं। निष्कर्ष एक, कम से कम कुछ उलझने प्रश्न हैं। निष्कर्ष दो, सभी सुराख प्रश्न हैं। विकल्प ए, नहीं निष्कर्ष एक और नहीं दो सत्य है। विकल्प बी, दोनों निष्कर्ष एक और दो सत्य है। विकल्प सी, केवल निष्कर्ष एक सत्य है। विकल्प डी, केवल निष्कर्ष दो सत्य है।
सही उत्तर है विकल्प ए, नहीं निष्कर्ष एक और नहीं दो सत्य है। प्रश्न संख्या तैतीस। कथन, कुछ कंट्रोल टायर्स हैं, सभी टायर्स ड्राइव्स हैं, कोई भी ड्राइव नेविगेशन नहीं है। निष्कर्ष एक, कुछ ड्राइव्स निश्चय ही कंट्रोल नहीं हैं। निष्कर्ष दो, सभी नेविगेशन कंट्रोल हैं, एक संभावना है। विकल्प ए, केवल निष्कर्ष एक सत्य है। विकल्प बी, केवल निष्कर्ष दो सत्य है। विकल्प सी, या तो निष्कर्ष एक या दो सत्य है। विकल्प डी, दोनों निष्कर्ष एक और दो सत्य हैं। सही उत्तर है विकल्प बी, केवल निष्कर्ष दो सत्य है। प्रश्न संख्या चौंतीस से लेकर छत्तीस तक आकृति पर आधारित हैं। पृष्ठ संख्या 125। प्रश्न संख्या अड़तीस। सौमित्र और फरहान दोनों दोस्त बाजार गए। सौमित्र के पास रुपए 500 थे, जबकि फरहान के पास रुपए 240 थे। सौमित्र ने खरीदारी में फरहान से दोगुने रुपए खर्च किए। अब सौमित्र के पास फरहान के पास बची हुई राशि से तीन गुना राशि है। सौमित्र ने कितनी राशि खर्च की? विकल्प ए रुपए तीन सौ अस्सी, विकल्प बी रुपए चार सौ, विकल्प सी रुपए चार सौ चालीस, विकल्प डी रुपए चार सौ बीस। सही उत्तर है विकल्प सी रुपए चार सौ चालीस। उत्तर का हल। माना कि फरहान ने रुपए पी खर्च किए, तब सौमित्र का खर्च रुपए दो पी। प्रश्नानुसार 500 माइनस दो पी बटे दो सौ चालीस माइनस पी बराबर तीन बटे एक, पी बराबर दो सौ बीस। इसलिए सौमित्र द्वारा खर्च की गई राशि बराबर 220 गुणा दो बराबर रुपए चार सौ चालीस। प्रश्न संख्या उनचालीस। देवव्रत प्रत्येक तश्तरी में नौ टॉफी रखता है, लेकिन दो तश्तरी खाली रह जाती हैं। वो पुनः कोशिश करता है और इस बार हर एक तश्तरी में छह टॉफी रखता है। अब उसके पास तश्तरी में तीन टॉफी बच जाती हैं। उसके पास कितनी तश्तरी थीं? विकल्प ए सात, विकल्प बी नौ, विकल्प सी ग्यारह, विकल्प डी तेरह। सही उत्तर है विकल्प ए सात। उत्तर का हल। माना कि तश्तरी की संख्या x थी, तब प्रश्न से नौ ब्रैकेट के अंदर x minus दो बराबर छः एक्स प्लस तीन, नौ एक्स माइनस अठारह बराबर छः एक्स प्लस तीन, नौ एक्स माइनस छः एक्स बराबर अठारह प्लस तीन, तीन एक्स बराबर इक्कीस, एक्स बराबर सात।
प्रश्न संख्या चालीस। काला महल टीम के तीस सदस्यों ने क्रिकेट टूर्नामेंट खेलने का फैसला किया। जब भी कोई सदस्य खेल हारता है तो वो टूर्नामेंट से बाहर हो जाता है। इसमें कोई टाई नहीं है। विजेता का पता लगाने के लिए कम से कम कितने मैच खेलने आवश्यक हैं? विकल्प ए तैतीस, विकल्प बी इकतीस, विकल्प सी छब्बीस, विकल्प डी उनतीस। सही उत्तर है विकल्प डी उनतीस। उत्तर का हल, मैचों की अभिष्ट संख्या बराबर तीस माइनस एक बराबर उनतीस। प्रश्न संख्या इकचालीस। चार रक्षात्मक फुटबॉल खिलाड़ी विरोधी टीम के वाइड रिसीवर का पीछा कर रहे हैं, जिसके पास बॉल है। मेसी बॉल कैरियर के ठीक पीछे है। रोनाल्डो और बर्टोन साथ साथ मेसी के पीछे हैं। जोफर रोनाल्डो और बर्टोन के पीछे है। मेसी टैकल करने की कोशिश करता है, लेकिन चूक जाता है और गिर जाता है। बर्टोन लड़खड़ा जाता है। इनमें से कौन सा रक्षात्मक खिलाड़ी रिसीवर का सामना करेगा? विकल्प ए, रोनाल्डो, विकल्प बी, जोफर, विकल्प सी, मेसी, विकल्प डी, बर्टोन। सही उत्तर है विकल्प ए, रोनाल्डो। उत्तर का हल, मेसी बॉल को पाने में असफल रहता है। बर्टोन लड़खड़ा जाता है, अतः रोनाल्डो रिसीवर का सामना करेगा। प्रश्न संख्या बयालीस, नीचे एक प्रश्न दिया गया है और उसके बाद तीन कथन दिए गए हैं। उन कथनों एक, दो, तीन की पहचान कीजिए जो प्रश्न का उत्तर देने के लिए आवश्यक हैं। प्रश्न, एक कक्षा में तीस छात्रों की औसत उम्र क्या है? एक, कक्षा में लड़के और लड़कियाँ सात अनुपात आठ में हैं। दो, लड़के और लड़कियों की औसत आयु क्रमशः बारह दशमलव दो वर्ष और ग्यारह दशमलव चार वर्ष है। तीन, कक्षा में लड़कों की संख्या कक्षा में लड़कियों की संख्या की तुलना में दो कम है। सही विकल्प का चयन कीजिए। विकल्प ए केवल एक और तीन, विकल्प बी दो और एक या तीन, विकल्प सी केवल एक और दो, विकल्प डी केवल दो और तीन। सही उत्तर है विकल्प बी दो और एक या तीन। उत्तर का हल एक और दो से माना लड़के और लड़कियों की संख्या सात एक्स व आठ एक्स है। प्रश्न से सात एक्स प्लस आठ एक्स बराबर तीस, पंद्रह एक्स बराबर तीस, एक्स बराबर दो। इसलिए अभिष्ट औसत बराबर सात गुणा दो गुणा बारह दशमलव दो प्लस आठ गुणा दो गुणा ग्यारह दशमलव चार बटे तीस बराबर तीन सौ तिरपन दशमलव दो बटे तीस बराबर ग्यारह दशमलव शून्य आठ वर्ष।
दो और तीन से। माना कि लड़कियों की संख्या बराबर x, तब लड़कों की संख्या बराबर x minus दो, x plus x minus दो बराबर तीस, दो एक्स बराबर बत्तीस, x बराबर सोलह। अभिष्ट औसत बराबर चौदह गुणा बारह दशमलव दो प्लस सोलह गुणा ग्यारह दशमलव चार बटे तीस बराबर तीन सौ तिरपन दशमलव दो बटे तीस बराबर ग्यारह दशमलव आठ वर्ष। प्रश्न संख्या तैतालीस। केले के पहले गुच्छे में मौजूद केलों की संख्या दूसरे गुच्छे में जितने केले मौजूद हैं, उससे एक बटे चार अधिक है। यदि दूसरे गुच्छे में पहले गुच्छे की अपेक्षा तीन केले कम हों तो पहले गुच्छे में कुल कितने केले हैं? विकल्प ए नौ, विकल्प बी दस, विकल्प सी बारह, विकल्प डी पंद्रह। सही उत्तर है विकल्प डी पंद्रह। उत्तर का हल। माना कि दूसरे गुच्छे में मौजूद केलों की संख्या m है, तब प्रश्नानुसार पहले गुच्छे के केलों की संख्या बराबर m plus M बटे चार। अब पुनः प्रश्न में m plus M बटे चार माइनस एम बराबर तीन, m बटे चार बराबर तीन, m बराबर बारह। इसलिए पहले गुच्छे में केलों की संख्या बराबर बारह प्लस बारह बटे चार बराबर बारह प्लस तीन बराबर पंद्रह। प्रश्न संख्या चवालीस एवं प्रश्न संख्या पैंतालीस आकृति पर आधारित हैं। प्रश्न संख्या छियालीस, M N P Q R S तथा टी एक परिवार के सदस्य हैं, जिसमें चार वयस्क व तीन बच्चे हैं, जिनमें एस और टी दो लड़कियाँ हैं, एम व क्यू भाई हैं तथा डॉक्टर हैं। आर एक इंजीनियर है, जिसकी दोनों भाइयों में से एक से शादी हुई है और उसके दो बच्चे हैं। एन की क्यू से शादी हुई है और टी उनका बच्चा है। बताइए क्यू कौन है? विकल्प ए, टी का पिता, विकल्प बी, एस का पिता, विकल्प सी, आर की पुत्री, विकल्प डी, एम का पुत्र। सही उत्तर है विकल्प डी, एम का पुत्र। प्रश्न संख्या सैतालीस, आरव की बहू सीमा की सास है। सीमा के पति का आरव से क्या रिश्ता है? विकल्प ए, पिता, विकल्प बी, भाई, विकल्प सी, पोता, विकल्प डी, बेटा। सही उत्तर है विकल्प ए, पिता। प्रश्न संख्या अड़तालीस, एक लड़की उत्तर पूर्व की ओर तीन किलोमीटर चलती है और फिर चार किलोमीटर दक्षिण पूर्व चलती है। शुरुआती स्थान से वो कितनी दूर है? विकल्प ए, पाँच किलोमीटर, विकल्प बी, सात किलोमीटर, विकल्प सी, छह किलोमीटर, विकल्प डी, चार किलोमीटर। सही उत्तर है विकल्प सी, छह किलोमीटर।
प्रश्न संख्या उनचास। P Q R S T U V तथा डब्ल्यू केंद्र की ओर मुखाकृति करके वृत्त के चारों ओर बैठे हैं। पी टी के दाहिने से दूसरे स्थान पर है, जो आर तथा वी का पड़ोसी है। वी तथा यू पड़ोसी हैं। पी तथा एस पड़ोसी नहीं हैं। एस तथा यू के बीच में डब्ल्यू नहीं है। क्यू वी के सामने है। निम्न में से कौन से दो पड़ोसी नहीं हैं? विकल्प ए आर वी, विकल्प बी यू वी, विकल्प सी पी आर, विकल्प डी क्यू डब्ल्यू। सही उत्तर है विकल्प ए आर वी. उत्तर की व्याख्या। प्रश्न से व्यक्तियों के बैठने का क्रम निम्न है। यू से शुरू करते हुए यू के बाएं एस, एस के बाएं डब्ल्यू, डब्ल्यू के बाएं क्यू, क्यू के बाएं पी, पी के बाएं आर, आर के बाएं टी, टी के बाएं वी व वी के बाएं यू. स्पष्ट है कि आर वी का पड़ोसी नहीं है। प्रश्न संख्या पचास। संख्या सात छः पाँच तीन चार दो एक आठ में प्रत्येक अंक अगले अंक अर्थात एक दो द्वारा दो तीन द्वारा प्रतिस्थापित किया जाए और ऐसे ही आगे भी और फिर उन अंकों को बाएं से दाएं आरोही क्रम में क्रमबद्ध किया जाए तो कौन सा अंक बाएं से पांचवां होगा? विकल्प ए सात, विकल्प बी आठ, विकल्प सी छः, विकल्प डी तीन। सही उत्तर है विकल्प सी छः। उत्तर का हल। प्रश्नानुसार परिवर्तन करने पर अंक आठ सात छः चार पाँच तीन दो नौ। अंकों का आरोही क्रम दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। अब बाएं से पांचवा अंक बराबर छः। पृष्ठ संख्या एक सौ छब्बीस। पृष्ठ संख्या 126 एवं 127 पर इन प्रश्नों के उत्तरों के हल दिए गए हैं, जो कि पूर्व में प्रश्नों के साथ ही दिए जा चुके हैं। पृष्ठ संख्या 128।